नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के एक लाख लोगों को मिलेगा पुनर्वास योजना का लाभ। राज्य सरकार ने केंद्र द्वारा प्रस्तावित संशोधित झरिया पुनर्वास योजना को सहमति दे दी है। संशोधित पुनर्वास योजना में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव भी किए गए हैं। साथ ही कई मदों में लाभुकों को पहले से अधिक पैसा देने का प्रावधान किया गया है। इस तरह योजना पर कुल 6,550 करोड़ के खर्च का अनुमान है। संशोधित पुनर्वास योजना में कट ऑफ डेट को वर्ष 2004 से बदलकर 2019 कर दिया गया। इससे लाभुकों की संख्या में इक्यावन हज़ार छः सौ पचपन की वृद्धि हुई है। अब लाभुकों की संख्या तिरपन हज़ार दो सौ इक्यानवे से बढ़कर एक लाख चार हज़ार नौ सौ छियालीस हो गई। राज्य सरकार ने संशोधित योजना को सहमति देते हुए इसे केंद्र सरकार को भेज दिया है। बता दें, संशोधित झरिया पुनर्वास योजना के तहत असुरक्षित क्षेत्र के रूप में चिन्हित कुल पाँच सौ पंचानवे स्थानों में वैध अवैध रूप से रहने वाले लोग लाभान्वित होंगे। प्रस्तावित क्षेत्र में अवैध कब्जाधारियों की संख्या बहत्तर हज़ार आठ सौ बयासी है, जो जमीन के वैध मालिकों की संख्या के मुकाबले दोगुना से अधिक है। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में फिर आईडी विस्फोट, सीआरपीएफ के एएसआई चपेट में। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा में फिर आईईडी विस्फोट हो गया है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स सीआरपीएफ के एएसआई की चपेट में आ गए। घटना कोल्हान के गोइलकेरा थाना अंतर्गत कुइड़ा जंगल के पास हुई है। बता दें, नक्सलियों द्वारा बिछाए गए आईईडी में सोमवार सुबह करीब साढ़े छः बजे ब्लास्ट हो गया। सीआरपीएफ के एक एएसआई देवेंद्र कुमार इसकी चपेट में आकर घायल हो गए। पश्चिमी सिंहभूम के एसपी आशुतोष शेखर ने इसकी पुष्टि की है। विस्फोट में घायल एएसआई को एयरलिफ्ट करके Ranchi भेजा गया है। बेहतर इलाज के लिए मेडिकल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। कुर्मी को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग। आदिवासी कुर्मी का प्रदेश स्तरीय अधिवेशन रविवार को विधायक क्लब हॉल धुरवा में हुआ। इसमें कुर्मी समाज को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की मांग उठी। इसके अलावा कुर्मी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने और कुड़माली भाषा के लिए प्रयुक्त त्रुटिपूर्ण शब्द कुरमाली को स्कूल से कॉलेज स्तर तक अविलंब संशोधित करने की मांग समाज के लोगों ने की। वक्ताओं ने कहा है कि कुरमाली की पढ़ाई विद्यालय से महाविद्यालय स्तर पर कराई जाए। कार्यक्रम में जनगणना की भाषा सूची में कुड़माली भाषा कोड लागू करने सहित अन्य मांग को जल्द पूरा करने को लेकर एकमत रहने का समाज के लोगों से आह्वान किया गया। इधर अधिवेशन के दौरान सर्वसम्मति से Jharkhand प्रदेश कमेटी का गठन भी किया गया।
Jharkhand में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा से स्नातक पास अभ्यर्थी भी बनेंगे शिक्षक। पंद्रह भाषा विषयों में से किसी एक में स्नातक करने वाले अभ्यर्थी राज्य के मध्य विद्यालयों छठी से आठवीं कक्षा तक भाषा विषय के शिक्षक बन सकेंगे। सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2022 में किए गए संशोधन के बाद शिक्षा विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। इसमें कहा गया है कि कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग द्वारा इस वर्ष मार्च में अधिसूचित पंद्रह भाषाओं में से किसी एक में मान्यता प्राप्त संस्थान से न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक या स्नातक उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी मध्य विद्यालय में भाषा विषय के शिक्षक पद के लिए आवेदन कर सकेंगे। इस वर्ष मार्च में राज्य सरकार ने जिन भाषाओं को राज्य में नियुक्ति के लिए सूचना किया है, उनमें हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुख, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया व संस्कृत विषय शामिल है। पहली तिमाही में ही खर्च हुए योजना बजट की आठ प्रतिशत राशि। राज्य सरकार के सामने समय पर योजना बजट राशि खर्च करने की सदैव चुनौती रही है। बजट राशि खर्च करने की गति वर्ष की शुरुआत में पहले धीमी रहती है, फिर ज्यों-ज्यों वित्तीय वर्ष समाप्ति की ओर बढ़ता है तो राशि खर्च की ओर अफरा तफरी बनी रहती है। लेकिन चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में बजट राशि खर्च के शुरुआती लक्षण तेजी के हैं। बता दें, वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही में 30 जून तक लगभग आठ फीसदी योजना बजट की राशि खर्च हो चुकी है, जबकि पिछले वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही में आंकड़ा सात फीसदी से कम था। पिछले साल नौ महीने बीत जाने के बाद भी मात्र चौवालीस फीसदी योजना बजट की राशि खर्च हो पाई थी। जमशेदपुर में बन रही महिलाओं के लिए मस्जिद। Jharkhand के जमशेदपुर से सटे कपाली ताजनगर में देश की पहली महिला मस्जिद सैयदा जहरा बीबी फातिमा इस साल के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगी। इस मस्जिद में केवल महिलाएँ ही नमाज अदा करने जा सकेंगी। बता दें, पुरुषों का प्रवेश पूरी तरह से वर्जित होगा। बता दें कि यहाँ इमाम से लेकर दरबान तक सभी महिलाएँ ही होंगी। हालाँकि इस्लामिक धर्म गुरुओं का कहना है कि महिलाएँ इमामत नहीं कर सकती, इसलिए इसका विरोध भी शुरू हो चुका है। फतवा भी आ रहे हैं। यह मस्जिद समाज सेवी डॉक्टर नूरुजमा खान बनवा रहे हैं। बता दें कि वो Al Imdad education welfare and charitable society बनाकर करीब 25 साल से गरीब बच्चों के लिए हाई स्कूल चला रहे हैं। ऐतिहासिक होगा विधानसभा का मानसून सत्र। स्पीकर। Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कहा है कि इस बार का मानसून सत्र ऐतिहासिक होगा। सोमवार को प्रेस को संबोधित करते हुए श्री महतो ने कहा है कि विधानसभा के मानसून सत्र की तैयारी पूरी हो चुकी है। उन्होंने बताया है कि मानसून सत्र की शुरुआत 28 जुलाई से हो रही है। सत्र 4 अगस्त तक चलेगा। स्पीकर ने उम्मीद जताई है कि पक्ष और विपक्ष के सभी विधायकों से सदन को चलाने में उन्हें अपेक्षित सहयोग मिलेगा।
गुमला में भौरों ने 50 लोगों को किया घायल, 30 लोगों की स्थिति गंभीर। गुमला जिला स्थित कामडारा प्रखंड के तुरबुल मिशन टोली के कब्रिस्तान में शव दफनाने गए लोगों पर भौरों ने हमला कर दिया। हमले में भौरों ने 50 से अधिक लोगों को डंक मारा, जिसमें से 30 लोगों की स्थिति काफ़ी गंभीर है। सभी घायलों का इलाज कामडारा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में चल रहा है। हालाँकि डॉक्टरों ने इलाज के बाद सभी को खतरे से बाहर बताया है। इधर भौरों के हमले के बाद घंटों तक शव का दफन क्रिया रुक गई थी। हमले के बाद लोग शव छोड़कर फरार हो गए। वहीं कुछ लोग शव के समीप कपड़ा लपेट कर बैठ गए। भौरों के हमले में घायल लोगों में आरोसी अनिशा केरकेट्टा शामिल हैं। सिमडेगा में अंतर्राज्यीय वीर शहीद थॉमस सोरेन फुटबॉल 25 जुलाई से। अंतर्राज्यीय वीर शहीद थॉमस सोरेन फुटबॉल प्रतियोगिता के आयोजन समिति की बैठक रविवार को परिसदन भवन में राजेश कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुई। बैठक में राजेश सिंह ने बताया है कि लगातार चौबीसवें वर्ष प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। प्रतियोगिता का आयोजन भव्य तरीके से किया जाएगा। बताया गया कि प्रतियोगिता में उड़ीसा, छत्तीसगढ़, बिहार, बंगाल व Jharkhand की टीमें भाग लेंगी। प्रतियोगिता का उद्घाटन 25 जुलाई को अल्बर्ट एक्का स्टेडियम में किया जाएगा। प्रतियोगिता के सभी मैचों के लिए रांची से विशेषज्ञ रेफरियों को बुलाया जाएगा। प्रतियोगिता में भाग लेने वाले इच्छुक टीमें 20 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन करा सकती है। बैठक में प्रतियोगिता की तैयारी की समीक्षा करते हुए सफल संचालन के लिए कार्यों का बंटवारा किया गया। लोहरदगा में कांग्रेसियों ने शुरू की भारत जोड़ो की बात। लोहरदगा जिले में भारत जोड़ो की बात आमजनों के साथ अभियान की शुरुआत हुई है। यह अभियान 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के अवसर पर जिले के शिक्षकों को सम्मानित करने के बाद समाप्त होगा। इसकी जानकारी देते हुए कांग्रेस के जिला अध्यक्ष सुखैर भगत ने कांग्रेस कार्यालय राजेंद्र भवन में आयोजित पत्रकार सम्मेलन में पत्रकारों को बताया कि इस कार्यक्रम के तहत लोगों के घर घर जाकर मिलने का काम कांग्रेस करेगी। उन्होंने बताया कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के उद्देश्यों पर चर्चा करते हुए अपनी तस्वीर को सोशल मीडिया पर शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच राहुल गांधी की संदेश को पहुंचाया जा सके। साथ ही मंडल, पंचायत, बूथ स्तर तक संगठन की पूर्णता के कार्य को अंतिम रूप देंगे। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के प्रति उदासीन है स्टूडेंट। Jharkhand में मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए छात्र छात्राएँ आवेदन नहीं कर रहे हैं। इसके लिए आठवीं पास और नौवीं में पढ़ रहे छात्र छात्राओं को आवेदन करना है। आठवीं के दो लाख पच्चीस हज़ार छात्र छात्राओं में से अब तक उनचास हज़ार छात्र छात्राओं ने ही आवेदन किया है। आवेदन करने की तिथि भी बढ़ गई है, लेकिन उसका सही परिणाम नहीं आया। बता दें 18 जुलाई तक छात्र छात्राओं को इसके लिए आवेदन करना है, जबकि 6 अगस्त को इसकी परीक्षा होनी है। वहीं इससे पहले 28 जुलाई से प्रवेश पत्र मिलने शुरू हो जाएंगे। साथ ही में पचपन फीसदी से अधिक अंक लाने वाले और आठवीं में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। सभी जिलों को ज़्यादा से ज़्यादा आवेदन करने का निर्देश दिया गया। वहीं नौवीं से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति की राशि मिलती है। इसमें बारह हज़ार रुपये सालाना दिए जाएंगे।
बेरोजगारों को दिया गया नौकरी का लालच। गरीब बेरोजगार आदिवासी युवाओं को नौकरी दिलाने का झांसा देकर अवैध वसूली का मामला सामने आया है। घटना की शिकायत के बाद आरोपी को पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। जानकारी के अनुसार चक्रधरपुर प्रखंड के एक युवक ने विभिन्न क्षेत्र के बेरोजगारों को उड़ीसा के साई कंस्ट्रक्शन नामक कंपनी में नौकरी देने का नाम पर रुपए ऐंठ लिए। सभी बेरोजगारों को 16 जुलाई रविवार को चक्रधरपुर के मारवाड़ी हाई स्कूल के पास पोड़ाहाट स्टेडियम में जमा होने को कहा गया था, जहां उन्हें बस से उड़ीसा भेजना था। इंतजार करने के बाद भी जब बेरोजगारों को लेने के लिए बस नहीं पहुंची तो युवकों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। सूचना पर पुलिस थाना प्रभारी चंद्रशेखर कुमार मौके पर पहुंचे व पूछताछ की गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.